हेलो सोल फैमिली, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों ओम नमः शिवाय, कैसे हैं आप? अपना ध्यान रखा करिए। अभी मौसम जो है वो चेंज हो रहा है एंड शिफ्ट्स की वजह से बहुत सारे लोगों को बॉडी एक एंड हेडेक का सामना करना पड़ रहा है। सो, ये जो है ये शिफ्ट्स का असर है। अभी कुछ फुल मून भी निकला है, तो ऑब्वियसली आप जब भी कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं आसपास घटित तो आपकी बॉडी में भी उसी टाइप से चेंजेस आते हैं। सो, इससे कोई डरने या घबराने वाली बात नहीं है, क्योंकि फिर बहुत सारे मैसेजेस आने स्टार्ट हो जाते हैं कि ऐसा फील हो रहा है या वैसा फील हो रहा है। मैंने हमेशा से बोला है कि जब सीवियर कुछ हो तो प्लीज़ मेडिकल साइड जाइए, लेकिन अगर आपको नॉर्मली ऐसा कुछ हल्का फुल्का फील हो रहा है तो दैट्स ओके। ये समटाइम्स आपके असेंशन के सिम्टम्स होते हैं। और ये जो आज आप इस तस्वीर में मूर्ति देख रहे हैं महादेव की, आ, ये अभी मेरे घर पधारे हैं, कुछ ही टाइम हुआ है इनको इस रूप में, इनका ये स्वरूप। तो आ, आप सोचा आप लोगों को भी दिखाती हूँ, आप लोगों से भी मिलवाती हूँ। तो बताइएगा आपको कैसे लगे मेरे महादेव <laughs> अपने नए स्वरूप में। सो हाँ जी, तो अभी जो मैं बात आपके साथ कर रही थी वो ये कर रही थी कि असेंशन के ये कुछ सिम्टम्स होते हैं और कुछ जो है कि मौसम जब चेंज होता है तब उस टाइम पर आपका डीएनए रिपेयरिंग का जो है प्रोसेस फास्ट हो जाता है। तो जब आपका डीएनए रिपेयरिंग होगा तो उस टाइम पर आपको नींद भी ज़्यादा आएगी, आपकी नींद के पैटर्न चेंज हो जाएंगे, आपको सर में दर्द हो सकता है, आपको मामूली इचिंग हो सकती है, मामूली भी हो सकती है, थोड़ा सा किसी को ज़्यादा भी में भी हो सकती है। लेकिन अगर वो कुछ निशान जैसे बन रहे हैं, रैशेज़ जैसे पड़ रहे हैं, गंदे वाले रैशेज़ पड़ रहे हैं, फिर आपको ऑब्वियसली डॉक्टर को दिखाना चाहिए, क्योंकि फिर वो कोई स्किन डिजीज़ भी हो सकता है। अदरवाइज़ इचिंग भी एक साइन होता है कि आपका असेंशन जो है वो हो रहा है। एंड अदर सिम्टम्स जो मैं आपको बता सकती हूँ असेंशन के, वो ये होते हैं कि आपका इसमें जो है, जो मैंने अभी अभी बात की है डीएनए रिपेयरिंग की, तो अगर आपका ये वाला प्रोसेस चल रहा होता है और आपका हीलिंग चल रही होती है, कॉन्शियस हीलिंग की बात नहीं कर रही हूँ, ऑटोमेटिक हीलिंग जो आपकी यूनिवर्स की तरफ से होती है टाइम टू टाइम, जब कभी ये जो एक मौसम का जो टर्न आता है तब भी आपकी बहुत ज़्यादा हीलिंग होती है। आ, और ये बहुत नेचुरल हीलिंग होती है, ये आप कॉन्शियसली करें या ना करें। तो आपके आप असेंड हो रहे हैं और ये कुछ टाइप का अगर आपके साथ शिफ्ट चल रहा है तो आपके एनर्जी में शिफ्ट आ रहा है, आप नेक्स्ट लेवल जा रहे हैं, तो उसका मेजर मेजर साइंस जो होते हैं वो ये होते हैं कि आपको जैसा कि मैंने बताया कि फिजिकल साइंस में तो ये हो सकता है कि आपको बॉडी एक रह सकता है, आपकी नींद के पैटर्न चेंज हो सकते हैं। समटाइम्स थोड़ा एक्सट्रीम पे जाएँ तो आपके खाने के पैटर्न भी चेंज हो सकते हैं। बार बार करके आपका गला सूख सकता है, आपको प्यास लग सकती है, आप पानी पी रहे हैं ज़्यादा या आपको पानी पीने की इच्छा हो रही है ज़्यादा, बॉडी पानी मांग रही है। और जो होता है आपका नेक्स्ट अगर मैं बताऊँ आपको असेंशन के साइन तो वो ये होते हैं कि अगर आपको बहुत ज़्यादा करके मेडिटेट करने की इच्छा हो रही है, मतलब आपको ऐसा लग रहा है कि अभी तक जो आप अपना इनर वर्क कर रहे थे अभी उससे आपको ना कुछ और ज़्यादा ज़्यादा करना है, मतलब वो तो आप कर ही रहे हैं सक्सेसफुली अच्छे से, लेकिन अभी आपको और करना है, ठीक है। अगर ऐसी फीलिंग आती है आपको कि अभी कम है कम है या ऐसे और मुझे करना है, ठीक है, फिर आपको अकेले अकेले रहने का मन करेगा, ज़्यादा लोगों से कम्युनिकेट करने का आपका मन नहीं करेगा। जनरली वैसे भी नहीं करता है, लेकिन ये जो ख़ास तौर से जब शिफ्ट का टाइम होता है या जब रिपेयरिंग का टाइम होता है तो उस टाइम पर आपका बिल्कुल ही आपका मन करता है कि आप अकेले में रहे हैं और आपको ना किसी से इंगेज होने का बिल्कुल मन नहीं करेगा, ठीक है। आप बिल्कुल किसी से इंगेज नहीं होने चाहेंगे। कोई अगर खुद से आता भी है तो आप ना फॉरगिव करेंगे एंड फॉरगेट करेंगे, क्योंकि आप अपने में एक ऐसा दौर होता है कि आप अपने में ही मगन होते हो, आपको ना किसी के भी साथ एंगेज नहीं होना है, चाहे वो आपके फैमिली मेंबर्स है, चाहे बाहर के लोग हैं, कोई भी हैं, बट आपको बहुत ज़्यादा जो है मन नहीं करता है इस टाइप का। आपको ज़्यादा से ज़्यादा यूनिवर्स से कनेक्ट होने का मन करता है आपको, और आप हर टाइम अलाइंड फील करोगे। आप हर टाइम जो है, अब ये जो मैंने बोला कि लोगों से कट के, दुनिया से कट के रहने का मन करता है, तो ये कोई ऐसा वैसा वाला मन नहीं है जब लोग इंसान डिप्रेशन में जाता है और तब वो सबसे कटना स्टार्ट हो जाता है, वैसा वाला नहीं। यहाँ पे मैं जो कह रही हूँ, साथ ही साथ आप बहुत लाइट, बहुत अच्छा, बहुत अलाइंड और अच्छा फील करोगे। ओके। और बहुत से लोग तो मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियोस में बताया, फिर भी आप लोग पूछते हैं कि नींद बहुत आ रही है या ऐसा कुछ हो रहा है, बॉडी एक हो रहा है, तो आपका बॉडी एक हो रहा है तो रेस्ट लो, आपको नींद आ रही है तो रेस्ट लो, हाँ रेस्ट लो। अगर आपको डिप्रेशन के सिम्टम्स नहीं हैं और आपको वैसे ही नींद ज़्यादा आ रही है तो फिर उस टाइम पे रेस्ट लो, क्योंकि आपकी बॉडी की रिपेयरिंग हो रही है, ठीक है। और जब आपको भी पता है कि जब डॉक्टर किसी चीज़ का ट्रीटमेंट करता है तो फिर वो क्या करता है, वो आपको स्टिल रखता है ना, आपको ज़्यादा से ज़्यादा नींद की, रेस्ट की दवाइयाँ दी जाती हैं, ठीक है, जब आपकी किसी चीज़ की हीलिंग चल रही होती है वैसे भी मेडिकली भी। तो यही सेम चीज़ यहाँ पे होती है, क्योंकि आपकी रिपेयरिंग चल रही है, आपकी हीलिंग चल रही है, तो उस टाइम पर आपको सुलाया जाएगा। जितनी आपकी बॉडी जो है वो स्टिल होगी, जितनी काम होगी, जितनी रेस्ट में होगी, उतना ही काम अच्छे से हो पाएगा, उतना ही हीलिंग अच्छे से हो पाएगी, ठीक है। आपके एनर्जीज जो होती हैं एकदम से जब कोई शिफ्ट आता है तो एनर्जीज में जो परिवर्तन आते हैं, चेंज आते हैं, उनमें जो सडन चेंजेस आते हैं तो एनर्जी को सेटल होना भी ज़रूरी होता है। तो आप सारे होच-पोच से हट के शांति में चले जाओगे, आपको नींद भी ज़्यादा आएगी, आपको अकेले भी रहना होगा, सो that आपकी वो जो एनर्जीज जनरेट हुई है आपके अंदर वो सेटल हो सके वापस और वो जिस उपयोग में आने हैं उस उपयोग में आ सके, उस काम के लिए वो काम आ सके, ना कि इधर उधर में वेस्ट हो। इसलिए आपकी नेचुरल टेंडेंसी एक ऐसी हो जाती है कि आप अधिकतर टाइम या तो डिवाइन से अलाइन ही रहते हो या फिर आपको मेडिटेट में रहते हो, आप मेडिटेटिव मोड में। ये तो नहीं मैं कह सकती कि आप हर टाइम मेडिटेशन ही करते रहते हो, लेकिन अगर आप शांत हो, पीस में हो, लोगों से एंगेज नहीं हो रहे हो और फिर भी आप लाइट एंड फ्री फील कर रहे हो और आपको अच्छा इंटरनली अच्छा फील हो रहा है, तो ये आपका मेडिटेटिव मोड में होना कहलाता है हर टाइम। हर टाइम बस आपको अ, सिर्फ अपने अ, से ही मतलब अपने अपने आप में ही रहना अच्छा लगेगा। तो क्या इसमें बुरा क्या है? आपको ये ही करना चाहिए जिस टाइम पर आपकी बॉडी जो डिमांड कर रही है, आपकी जर्नी में जो करना चाहिए वही आपको उस टाइम पर करना चाहिए, उसके अगेंस्ट जाके कुछ भी नहीं करना चाहिए। कोशिश करिए, बहुत अच्छा होता है और बहुत यूज़फुल होता है, बहुत काम का होता है जब आप ब्रह्म मुहूर्त में उठ पाएँ। नहीं भी उठ पाते हैं तो भी कोई बात नहीं, फिर ये वापस रूटीन आपका सेट हो जाएगा। अभी ये कुछ टाइम की बात होती है, तो इसलिए आज तो बेसिकली मुझे अपने शिव जी के आपको दर्शन कराने थे। सो आप सब मुझे बताइएगा कि आपको कैसे लगे। तो ये देखिए सामने ये मेरे साईं बाबा भी बैठे हैं, ठीक है, <laughs> शिव जी के ही सामने उनकी गोद में। तो चलिए दोस्तों, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज तो मैं आपसे चिट-चैट ही करने आई थी। थैंक यू सो मच दोस्तों, और थैंक यू। ओम नमः शिवाय।